तो आइए बिना देर किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं Sense Organ से। Sense Organ हमारे शरीर में कौन कौन होता है और किस किस को सेंस करता है, यानी कैसे सेंस करता है, सेंस करने के क्या क्या काम में आता है। ये देखिए, Sense Organ हमारे शरीर में पांच ठो होता है, आंख, कान, नाक, त्वचा और जीभ। ये पांच Sense Organ होते हैं और ये पांच Sense Organ को बारी बारी से समझ लेते हैं। जो आंख होता है, आंख देखने के सेंस करता है। कोई भी सामने आपको वस्तु रखा गया है उसको स्कैन कर लेता है, देखने के में सेंस कौन करता है? आंख। तो आंख से हम लोग सेंस करते हैं देखने के लिए, यानी ये देखता है किसी वस्तु को सेंस कर लेता है, नहीं ये बड़ा है वस्तु, छोटा है, गोर है, करिया है, सब इस सबको सेंस कौन करता है? आंख करता है। लाल है, पियर है, हरियर है, गुलाबी है, कैसा है, ये सभी रंगों का सेंस कौन कर लेता है? आंख। तो आंख देखने में, रंगों को सेंस करने में, ये सब आंख के काम होता है। और जो कान होता है आवाज़ को सेंस करता है, यानी जैसे आवाज़, जैसे हम बोल रहे हैं आपके मोबाइल स्पीकर के माध्यम से आप सुन रहे हैं, तो उसको सुनने के लिए सेंस कौन कर रहा है? सेंस कर रहा है जो कान। कान क्या कर रहा है? सेंस कर रहा है। तो कान आवाज़ को सेंस करता है। नाक जो गंध को सेंस करता है। जैसे आप लोग कहीं बाजार में जा रहे हो, होटल बैठा गया, तो होटल पर जाते वक्त कुछ अजीब किस्म के स्मेल आता है, अच्छा अच्छा स्मेल आता है। कई फूल के बगान है, फूल के बगान में जाएंगे तो क्या होगा? अच्छा स्मेल आएगा कि नहीं आएगा? यानी उस स्मेल यानी उस गंध को कौन सेंस करता है? तो नाक। तुरंत कौन सेंस कर लेता है? नाक सेंस करता है। और त्वचा समझिए, त्वचा गर्मी ठंडा बरसात, जैसे त्वचा अभी अभी गर्मी हो रहा है, चाहे ठंडा पड़ रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो इस ठंडा को गर्मी को सेंस कौन करता है? गर्मी को ठंडा को सेंस करने के लिए क्या होता है हमारे शरीर में? त्वचा होता है। यह सबसे बड़ा अंग होता है त्वचा, हमारे शरीर में सबसे बड़ी Sense Organ है त्वचा। पूरे शरीर में ये त्वचा मतलब है सबसे बड़ी Sense Organ होती है। ये त्वचा क्या करती है? जैसे गर्मी को सेंस कर लेती है, जैसे ताप, ताप बोल सकते हैं, गर्म, ठंडा, ठंडा, इन सभी को सेंस करने में कौन काम आता है? त्वचा ही सेंस करता है। और जीभ जैसे स्वाद सेंस करता है, यानी कोई भी चीज खाते हैं, खराब बना है कि अच्छा बना है, उसको स्वाद लेते हैं कि ना लेते हैं, तो स्वाद को सेंस करने में मदद कौन करता है? जीभ। तो जीभ स्वाद को सेंस करता है। आंख देखने में सेंस कर, देखने के लिए सेंस करता है, कान सुनने के लिए, नाक जो स्मेल सांस लेने के लिए भी नाक होता है, स्मेल का भी सेंस कौन कर लेता है? नाक कर लेता है। त्वचा जो ताप को बतलाता है, ताप गर्म है, ठंडा है, कैसा है, कैसी है, ये सब कौन बतलाएगा? त्वचा बतलाएगा। और जीभ स्वाद को बतलाता है, कैसा खाना बना है और कैसा नहीं खाना बना है। ये पांच, पांच Sense Organ के अलावा एक मनुष्य में जो छठा Sense Organ भी होता है, जो ऑटोमेटिक काम करता है, जो पहले ही किसी दुर्घटना का आभास हो जाता है। जैसे आप लोग कहीं जाने वाले हैं, कहीं जाने वाले होते हैं तो आपका मन विचलित होता है, मन करता है नहीं जाए, चाहे कुछ भी करे, मतलब मन हिचने लगता है, यानी पहले ही भांप लेते हैं कि क्या होने वाला है। तो ये हमारा छठा Sense Organ होता है। मान लो किसी बस से जाने वाले हैं, आपका जो दिमाग सेंस करेगा, सेंस करेगा कि नहीं आज मन नहीं कर रहा है जाने के लिए, आप नहीं भी जाएंगे, बाई चांस वो जा कर के आगे बस दुर्घटनाग्रस्त हो गया, तो आप पहले सेंस किए कि ना सेंस किए, आपका मन नहीं कर रहा था जाने के लिए, माने वो बस भी छोड़ दिए, दुर्घटना से भी बच गए, तो पहले भी ये सेंस हो गया। ये छठवां gyanendriyan होता है, लेकिन जो ये निश्चित नहीं होती है, समझे। यही पांच Sense Organ हम लोग को पढ़ना है। एक छठा Sense Organ भी होता है जो ऑटोमेटिक काम करता है, जो भगवान के भले छोड़ देते हैं हम लोग छठा Sense Organ में। तो यही था Sense Organ. I hope कि आप लोग समझे होंगे। भविष्य को आभास कर लेता है कौन? छठवां Sense Organ. भविष्य में जो आभास होने वाला होता है, जैसे भविष्य आभास कर लेता है, भविष्य में क्या घटना होने वाली है, क्या घटना नहीं घटने वाली है, कुछ कुछ लोग को आभास हो जाता है यहाँ पर जाने से ये हो जाएगा, यानी पहले ही उस घटना को भांप जाता है, भांप लेगा, वही छठवां gyanendriyan है। लेकिन वो हमेशा किसी किसी में डेवलप होते हैं, नहीं भी होते हैं। हम लोग के पांच ये Sense Organ ही पढ़ना है। I hope कि ये साइंस Sense Organ आप समझे होंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।